तुछ आण गौन में चाह प्रेंट्स आपने रस्क को बहुत खाया होगे चाई के साथ लेकिन आज रेसिपी में आपके साथ शेयर कहने हूं उसको हमने रस्क से तयार किया है बहुत ही जादा लाजवा कमारी ये रेसिपी बनकर तयार हुए है और देखने में जितनी जादा टैम्टिंग है न उतनी ही बनाने में आसान भी है बहुत ही कम ingredients का हमने इस recipe को बनाने में इस्तमाल किया है और आप इसको किसी भी occasion पर बना सकते हैं और जब आप अपने मेहमानों को इसको बना कर खिलाएंगे तो वो आपकी वावाही करते नहीं धकेंगे I hope friends कि आपको मेरी recipe ज़रूर पसंद आएगी तो आप इस होली पर इस recipe को ज़रूर बनाएगा और enjoy कीजेगा अपने family and friends के साथ तो चलिए इस लाजवाब सी recipe को बनाना शुरू करते हैं इस recipe को बनाने के लिए मैंने गैस पर एक कढ़ाई गरम होने के लिए रख दिये और अब इस कढ़ाई के अंदर हम टू टी स्पून देसी घी डाल देंगे तो देसी घी से जो इस मिठाई का फ्लेवर हो बहुत अच्छा हो जाता है घी तो गरम हो गया है अब यहाँ पर मैंने ली है एक कप सिवया इनको आच्छे से कर लेंगे हातों से तक यह थोड़ी छोटी छोटी हो जाए और इसको इस घी में डाल कर हमने फ्राइ करना है तो मीडियम फ्लेम पर इन सिवयों को लगातार चलाते हुए फ्राइ करना है और जब इनका गोल्ड़न कलर आजाएगा तो इन्हें प्लेट में निकाल लेंगे अब यहाँ पर हमने दुबारा से इस कढ़ाई को गरम होने के लिए रख दिया है और टू टी स्पून देसी घी फिल से इसमें हम डाल देंगे कढ़ाई के अंदर तो आठ से नो मैंने हरी इलाई चिली है इसको हम इस घी में डाल देंगे जब गरम हो जाएगा और हलका सा फ्राई कर लेंगे ताकि इसका जो फ्लेवर है वो घी के अंदर आ जाए अब इसमें हम एड करेंगे दूद तो यहाँ पर जिस दूद का इस्तमाल कर रहे हूं मैं फ्लक्रीम दूद है क्योंकि दूद जितना गाड़ा होता है इस मिठाई का जायका उतना ही अच्छा होता है तो यहाँ पर मैंने तीन ग्लास दूद लिया है और इसको इस अब जाए में और एक बाल आने देंगे इस रैसिपी के फ्लेवर को और जादा इनहेंस करने के लिए हम यहाँ पर इस्तमाल करेंगे मिल्क पाउडर कर देंगे इसको थोड़ा सा दूद डाल कर एक घोल रेडी कर लेंगे तो आप मिल्क पाउडर को इसके जगा खोई का भ कर लेंगे यहां पर मैंने एक कप ताजी मलाई ली है इसको भी दूद में डाल देंगे इससे भी इस रैसिपी का फ्लेवर बहुत अच्छा हो जाता है और इसको तकरीबर आठ से दस मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे इसको और फ्लेवरिंग के लिए मैं यहा आप देख सकते हैं कि दूद जो है वो काफी रिडियो हो चुका है तो अब इसमें हम एड़ करेंगे शूगर को तो शूगर को आप अपने जायके के अकोर्डिंग ले सकते हैं मैं यहां पर आधा कप शूगर का इस्तमाल कर रहे हूं तो इसको डाल दोंगे इस दूद में और इसको तब तक पकाएंगे दूद को हम जब तक कि यह शूगर अच्छे से डिजॉल्व नहीं हो जाती है अब इस दूद के अंदर हम एड़ कर देंगे इन सिवयों को जिनकों की हमने फ्राइ करके रखा था अब दो से तीन मिनट के लिए इन सिवयों को हम मीडियम फ्ल देखेंगा इनकी कंसिस्टेंसी जो है वह हो तेक हो चुकी है यह दिख सकते हैं अब अब तुर छंडा होने के लिए रफ देंगे और फ्लम को अफ कर देंगेर अब मैं लें लिए यह ने ूरस्घ तो यह सूजी के वैसस्ती यह कहते हैं और कहीं कहीं तो आ चाता आता है तो यहां पर मैंने गर्म दूद ले लिया है एक ग्लास तो यह हलका सा गुनगुना दूद है इसके अंदर हम इन रस्क को डाल देंगे और कुछ सेकंड डालने के बाद में निकाल लेंगे बस इन्हें हलका सा सौगी करना है हमें अब इनको हलका सा दबाएंगे नाइफ की है से इनको अच्छे से प्रैस कर लेंगे ताकि जो एक्सेज मिल्क है वो सारा निकल जाए और इसी तरीके से बागी सब को तयार कर लेंगे और इक इस तरह से ट्रेय आपर मैंने लिए उसमें लगा दिये हैं मैंने यहां पर स्ट्रॉबरी डाल देंगे इन रस्क के ऊपर आप चाहें तो अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग कोई भी फूर्स ले सकते हैं तो इनको डालने से जो इस रैसिपी का फ्लेवर है वो बहुत अच्छा हो जाता है तो फूर्स आप जरूर डालिएगा और आप जो हमने सिवयो कमे कीस्टरर्ण कैसे की थहां तो इस अरतली मीक्सेशर की आपको रखनी अगर पॉर्सक पाहतने आतर यह चिंझाएपको यह तो सब्सक्साइब मैं यह एक तैसे राकिन एक फ्लाइगे इस सारे डाल देंगे व उनको पर आप विवल सिक चाहता और को पूरिए है तो इस क जैसे कि काजू, किश्मिश और बादम आप चाहे तो इने इसके भी कर सकते हैं या अपनी चॉइस के अकोर्डिंग कोई भी ड्राइफुक्स का इस्तमाल कर सकते हैं यह देखिए इसको हमने अच्छे से गार्निश कर दिया है इन सभी चीजों के साथ तो अब थंडा होने के अब मैं आपको इसको निकाल कर भी दिखाती हूं यह देखिए बहुत आसानी के साथ यह निकल भी जाती है अब मैं इसको आपको एक प्लेट में भी निकाल कर दिखाती हूं और इसकी छोड़ी सी बाइट भी दिखाती हूं आपको कितनी जादा लाजवाब ही हमारी रेसिपी बनकर तयार हुई है तो जिस वह वाले दूद को आमने इन रस्क के ऊपर पोर किया है तो रस्क ने इस्टेट देट बहुत हीद पास तो लफ लेसिपी बनी है मेरे पास तो लफ पास फी नहीं है कि में क्या को हूँँ ये कितनी जादा अच्छे बनी है तो बस अब आप ही इसे ट्राइक जिए और मुझे कमेंटस में ज़रूर बताइगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लग बाइ!